Hello friends, welcome to my channel. आज हम डिज़ाइनर रेडीमेड स्टाइल कुर्ती बनाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और ये पैंट का फैब्रिक है जिसमें से हम थोड़ा सा यूज़ करेंगे और ये हमने लेस ली है कॉन्ट्रास्ट कलर में। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए हमने फैब्रिक को इस तरह से फोर फोल्ड में रखा है। टॉप पार्ट की लेंथ हमने ली है फिफ्टीन इंच। अब यहाँ से हम शोल्डर लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब यहीं से आर्म होल लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। यहाँ पर चेस्ट का fourth part plus two inch लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। यहाँ पर कमर का fourth part plus two inch लेना है तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हम वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे तो यहाँ से वन इंच लेंगे और बैक का आर्मोल ड्रॉ करेंगे। हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम बैक आर्मोल से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेंगे और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से फ्रंट आर्मोल की भी हमने कटिंग कर ली है। अभी हम बैक पार्ट लेंगे। तो बैक नेक लेंगे हम थ्री इंच और नेक डेप्थ लेंगे थ्री इंच। राउंड शेप दे के हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है। फोर फोल्ड की विड्थ है टेन इंच और स्लीव्स की लेंथ है फिफ्टीन इंच। अब यहाँ से हम तीन इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से स्लीव्स का शेप देंगे। अब यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी इसको ओपन करके रखना है और यहाँ पर हमें हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। यहाँ पर सेंटर में भी एक कट लगा लेंगे। अभी बॉटम पार्ट के लिए इस तरह से हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अभी इसको फोर फोल्ड कर लेंगे।
इसकी जो विड्थ है वो 21 इंच की है और लेंथ हमने ली है 34 इंच बॉटम पार्ट के लिए। अभी हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे एक बार और। तो यहाँ पर ये जो फैब्रिक का प्रिंट है, ये ऊपर की तरफ़ है मतलब एक ही साइड में है। तो यहाँ पर हम बंद कली कट करेंगे। तो इसके लिए हमें यहाँ पर इसका सेंटर निकालना है। तो इसका सेंटर आ रहा है सिक्स इंच पे। अब यहाँ से दोनों साइड में हम थ्री थ्री इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ से लेंथ लेंगे हम थर्टीन इंच की। अब इसको यहाँ पर और इसको यहाँ पर तिरछा जोड़ेंगे। अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो अभी हम इसको ओपन कर लेंगे इस तरह से। तो ये दो पीस एक फ्रंट का और एक बैक का। तो एक पार्ट को साइड में रखेंगे। देखिए इसको उल्टा ही रखना है और उल्टी साइड से हमें इस तरह से इसको मिलाएँगे और स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये हमें कलियाँ स्टिच करनी है। तो देखिए इस तरह से हमने ये कलियाँ स्टिच कर ली है। सेम इसी तरह से हमने दूसरे पार्ट में भी स्टिच कर ली है कलियों को। अभी हम फ्रंट नेक बनाएँगे तो इस पैच बनाने के लिए हमने बॉटम पार्ट में से थोड़ा सा फैब्रिक लिया है। इसकी जो विड्थ है वो नाइन इंच की है और लेंथ है फोर्टीन इंच। अभी इसको हम फोल्ड करेंगे। अब यहाँ पर नेक विड्थ लेंगे थ्री इंच और नेक डेप्थ लेंगे फोर इंच और राउंड शेप दे देंगे। उसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ़ हम ढाई इंच पे निशान लगा लेंगे और इस तरह से एकदम हल्का सा वी शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसको हम दूसरी साइड में पलट के फोल्ड करेंगे और टैप करेंगे। अभी ये निशान दूसरी साइड में भी आ गया है, इसको डार्क करना है।
अभी ये नेक लाइन हमने ड्रॉ की है, अभी इसको हम स्टिच करेंगे फ्रंट पार्ट में। तो इसको हमें उल्टा रखना है, सेंटर में मार्क कर लेना है। उसके बाद पैच को भी हम इसके ऊपर उल्टा ही रखेंगे। सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए रखना है। उसके बाद हमें नेक के शेप में सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर हम पूरे में पिंस लगा लेंगे, उसके बाद इसको स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। तो यहाँ पर इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे पाव इंच का मार्जिन रख के, और यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। उसके बाद हम इसको अंदर की तरफ पलटेंगे सीधी साइड में। तो अभी हमने ये लेस ली है, तो इस लेस को हम इस तरह से स्टिच करेंगे पैच के ऊपर। तो देखिए कपड़े को इस तरह से हल्का सा प्रेस से हमने दबा लिया है। अब ये लेस हम इसके ऊपर से स्टिच कर लेंगे। कॉर्नर पर इस तरह से लेस को फोल्ड करना है। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से लेस को फोल्ड करके हम स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट में लेस को लगा के रेडी कर लिया है। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक बनाया है। अभी बैक नेक बनाएंगे। इसके लिए हमने तिरछी पट्टी ली है। इस पट्टी को इसके ऊपर उल्टा रख के स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और शोल्डर्स अटैच करेंगे। अभी स्लीव्स के लिए हमने ये पट्टी ली है। इसकी जो लेंथ है वो हमने फाइव इंच की ली है। पट्टी को इस तरह से इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे और बॉटम में डबल फोल्ड कर देंगे। पट्टी के ऊपर यहाँ पर हम लेस लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों स्लीव्स को रेडी कर लिया है।
अभी हम स्लीव्स को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया। अभी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच करेंगे। तो टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच करना है। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग करेंगे और बॉटम को डबल फोल्ड करेंगे।